मई मास से जुड़ी चमत्कारी भविष्यवाणियां। अब की बार सेहत देगी आपका कितना साथ। मई महीना बीतेगा कितना शानदार। संबंधों के मामले में रहेंगे कितने भाग्यशाली। काम कारोबार में मिलेगी कितनी तरक्की। धन संपदा के प्रबल योग में कितना कमाएंगे। भाग्य के बल पर क्या कुछ हासिल करेंगे। क्या कहता है मई Masik Rashifal 2024? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा। मेरे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं आचार्य Mayank Sharma जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद कविता जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
हर माह की तरह इस बार भी हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, क्या कहता है आपका मई माह का Masik Rashifal 2024। जी हाँ, ग्रह गोचर और ग्रह नक्षत्रों की चाल में जो बदलाव आता है वो आपके जीवन में भी एक बड़ा परिवर्तन लेकर आता है। आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं धनु राशि धनु लगन वाले लोगों के बारे में। आपको बताएंगे कि इस बार आपका स्वास्थ्य कैसे रहेगा, रिश्तों में कितनी मधुरता रहेगी, काम कारोबार कैसा चलेगा और धन लाभ के कितने प्रबल योग आपकी बार आपके बन रहे हैं। ओवरऑल ये माह आपका कैसे रहने वाला है, आइए शुरुआत यहीं से करते हैं आपकी ग्रह चाल से। बताएं मयंक जी।
धनु राशि वालों, ग्रह स्थिति पर नजर डालें तो लगन भाव पे कोई ग्रह नहीं है, दूसरे भाव पे चंद्र, तीसरे भाव में शनि आपके हैं। आपके पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में अच्छा फल आपको अब देंगे।
हम्म।
यहाँ पर चतुर्थ भाव में अंगारक दोष, राहु, मंगल और बुध की युति है, ये थोड़ा सा आपके लिए माइनस पॉइंट है।
जी।
पंचम भाव में सूर्य शुक्र अच्छा फल देते हैं। छठे भाव में गुरु आ गए हैं, तो देखिए क्या चेंज हुआ है, गुरु यहाँ से निकलकर यहाँ आ गए हैं। थोड़ी सी सावधानी रखनी होती है जब छठे भाव में गोचर में गुरु रहते हैं।
हम्म।
क्या सावधानियां होंगी आगे विस्तार से बताने जा रहे हैं। सातवां, आठवां, नौवां भाव खाली, दशम भाव में केतु है और ग्यारहवां और बारहवां भाव भी खाली है। तो ये ग्रह स्थिति धनु राशि वालों की या धनु लगन वालों की कह सकते हैं नजर आ रही है। तो दर्शकों ये बात समझिए कि गुरु छठे भाव में चले गए हैं।
जी।
अब देखिए लग्नेश छठे भाव में है और चतुर्थेश भी छठे भाव में है, तो बहुत कुछ संभल के चलना होगा, खासकर जिनका धनु लगन है।
हम्म।
धनु लगन को थोड़ी सी ज्यादा दिक्कत रहती है क्योंकि लगन का स्वामी छठे भाव में है। धनु राशि वालों को थोड़ी कम दिक्कत रहेगी।
जी। अ, मयंक जी, इसी के साथ, अ, शुरुआत में धनु राशि के जो राशि गॉड हैं, मतलब गुरु बृहस्पति, जिसका प्रभाव धनु पर ज्यादा रहता है, इनका शुरुआत में वो भी है, राशि परिवर्तन भी हो रहा है। क्या लगता है इस बार गुरु की जो स्थिति में जो बदलाव आ रहा है वो इन लोगों के लिए लाभदायक साबित होगा?
देखिए, जो स्थिति में जो बदलाव आ रहा है उसका कोई भी ग्रह कविता जी किसी भी भाव में बैठता है तो कुछ अच्छा फल करता है, कुछ खराब फल भी करता है।
हम्म।
ऐसा मेरी कैलकुलेशन है। बहुत से ज्योतिषी इसको ना माने, लेकिन मैंने जो अपने 18 साल के ज्योतिष का अनुभव ये देखा है, अगर कोई ग्रह आपकी कुंडली में नीच का भी बैठा हो, छठे आठवें बारहवें भाव में भी हो, उसके अंदर भी दो या तीन क्वालिटी ऐसी होंगी कि वो आपको फायदा देगा।
हम्म।
तो इसलिए छठे भाव में गुरु का बैठना थोड़ा सा स्वास्थ्य संबंधी परेशानी देता है, कर्ज की स्थिति बनाता है, यानी कर्ज लेने का योग बन जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
आप लोन ले सकते हैं, इसको इस तरीके से मान सकते हैं।
जी।
और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां बढ़ाता है, गुप्त शत्रु हावी होने का प्रयास करते हैं।
हम्म।
तो इस तरह की दिक्कत छठे भाव का गुरु देता है। अब क्या कुछ सावधानियां यहाँ रखनी चाहिए वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और गुरु की दृष्टि कहाँ कहाँ पड़ रही है ये भी आपको बताऊंगा, और फिर बताएंगे कि क्या आपको नहीं करना है। देखिए, गुरु छठे भाव में बैठ के उतना अच्छा तो नहीं रहते हैं। अब छठी दृष्टि, पंचम दृष्टि इसकी पड़ रही है आपके दशम भाव पर, केतु के साथ है, तो ये एक अच्छी बात है।
हम्म।
गुरु आपके अंदर कर्म बल को बढ़ाएंगे, यानी कि कार्य क्षमता बढ़ेगी।
जी। हम्म।
नौकरी कर रहे हैं आप, बिजनेस कर रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं ये जो गुरु हैं आपको परिवर्तन लाए, यानी कि बहुत से लोग इस समय जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, परेशान हैं, मौका मिल जाएगा।
जी।
और जो लोग नए काम की शुरुआत करना चाह रहे हैं उनको सोच समझ कर आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि छठे भाव में गुरु है।
हम्म।
बाकी कार्य नौकरी में आपके लिए सामान्य लाभ के योग बनते हैं। अब गुरु की जो सातवीं दृष्टि है वो पड़ रही है आपके बारहवें भाव पर, तो ये भी एक माइनस पॉइंट होता है। खर्च ज्यादा रहता है, खर्च बढ़ जाएगा अननेसेसरी आप देखेंगे, या तो पारिवारिक सदस्यों की किसी भी वजह से आपको खर्च बढ़ेगा, घर में कोई बड़े बुजुर्ग व्यक्ति की बीमारी को लेकर पैसा खर्च हो सकता है, या फिर आपके खुद के स्वास्थ्य में भी उतार चढ़ाव बना रहेगा और आपका पैसा खर्च होने का योग बनता है, खासकर मेडिकल ट्रीटमेंट पे। और गुरु की जो नवम दृष्टि है वो आपकी पड़ रही है धन भाव पर, घर परिवार पर।
हम्म।
तो यहाँ पर जब गुरु दृष्टि डालते हैं तो धन लाभ तो होता है, लेकिन थोड़ा सा कठिनाइयों के साथ, यानी कि पैसा रुक रुक के आएगा।
जी।
अब व्यापारी वर्ग इस चीज को बेहतर जानते हैं, जब वो अपना सामान भारी मात्रा में बेचते हैं 10 लाख 20 लाख का, जब उसकी पेमेंट आती है तो वो अगर रुक रुक के आए तो वो पैसा व्यर्थ हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में यहाँ आपको अल्प लाभ मिलेगा, थोड़ा सा धैर्य अब रखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ एक सवाल ये है कि ये अशुभ फल गुरु पूरी तरीके से नहीं देगा यहाँ आपको। अगर आप डर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा अशुभ होगा, ऐसा नहीं होगा।
हम्म।
धन लाभ भी होगा, काम भी अच्छा चलेगा, लेकिन सोच समझकर यहाँ सलाह लेकर आगे बढ़ने की आपको राय दी जाती है।
जी। हम्म।
जिनकी कुंडली में दशा अंतर्दशा अच्छी चल रही है उनको इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं आने वाली है।
जी।
मैं आपको पहली एक, एक कंडीशन अप्लाई कर रहा हूँ।
हम्म।
अब जिनकी अंतर्दशा भी खराब है तो भाई फिर बहुत संभल के चलना पड़ेगा, और खासकर अगर आपका धनु लग्न है तो।
हम्म। चलिए, इसी के साथ मयंक जी क्या लगता है आपकी बार इनकी सेहत कैसी रहेगी?
देखिए, इस महीने सेहत अच्छी रहेगी, तो इस महीने तो कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है।
मई का महीना आपकी सेहत के लिए परफेक्ट है।
हम्म।
और काफ़ी ये अच्छा रहेगा, आप तरोताज़ा महसूस करेंगे। लेकिन गुरु छठे भाव में भी आए ही हैं, तो ऐसा तो नहीं आके कोई बड़ा बदलाव कर देंगे।
हम्म।
लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, मैं आपको सलाह देता हूँ, मानना या ना मानना आपके ऊपर है कि अपने खान पान में परिवर्तन लाना शुरू कर दो।
जी।
सादा खाना खाएं, ये आपके लिए सात्विक भोजन करें, नॉन वेज, मांसाहार, fast food, junk food, oily food, ये आपको अवॉइड करने पड़ेंगे, वरना तो परेशानियां बढ़ सकती हैं।
सात्विक भोजन। हम्म। हम्म। चलिए मयंक जी, स्टूडेंट्स के लिए क्या लगता है आने वाला समय उनको एक बड़ी खुशखबरी देगा, सक्सेस मिल पाने में कितनी संभावना है?
देखिए, छात्रों के लिए ये समय जो है थोड़ा सा मिला जुला है।
हम्म।
शिक्षा परीक्षा में कोई ना कोई रुकावट बाधा आ सकती है, तो इसलिए आपको ध्यान पढ़ाई से भटक सकता है।
जी।
शुक्र पंचम भाव में होता है तो कहाँ पढ़ाई में मन लगाएगा। शुक्र का काम ही है मनोरंजन में, पढ़ने बैठेंगे खेलने का मन करेगा आपका, तो कहीं ना कहीं पढ़ाई से डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, तो आपको मन अपना पढ़ाई पे लगाना है, ध्यान पढ़ाई में पूरी तरीके से लगाना है।
हम्म। जी। हम्म।
आप अगर इस महीने कोई इंटरव्यू देना चाह रहे हैं तो वहाँ आपको मेहनत अच्छी करनी चाहिए, क्योंकि वो इंटरव्यू जो है चुनौतीपूर्ण रह सकता है आपके लिए।
जी।
तो इसलिए कुल मिला के अगर आपकी कोई परीक्षा में बैठना है तो वहाँ पर भी आपको कहना चाहिए जो आपका परीक्षा पत्र आएगा वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपके वो आ सकता है कि चैलेंजिंग रहेगा आपको वहाँ।
हम्म। हम्म।
तो पूरी स्टडी कर लीजिए अच्छे से।
चैलेंजिंग पीरियड है स्टूडेंट्स के लिए।
थोड़ा सा कहते हैं ना कभी कभी जब हमारा समय ठीक नहीं होता है तो हमें अपने काम पे फोकस करना चाहिए, ना कि दूसरे की चीज़ों पे।
हम्म। मेहनत और करनी पड़ेगी।
छात्रों को यहाँ पूरी किताब पढ़ लेनी चाहिए, जिससे कि पेपर कहीं से भी आए, सवाल कहीं से भी आए तो आप कर लो, लापरवाही ना करें बस।
जी। चलिए मयंक जी, रिश्तों के लेकर जानना चाहूंगी, ये महीना इन्हें कितने नए रिश्तों से जोड़ सकता है?
देखिए, नए रिश्तों के लिए शुक्र यहाँ बहुत अच्छे हैं, प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे, नए संबंध बन सकते हैं, मित्र नए बनेंगे बहुत।
हम्म। जी।
लेकिन राहु मंगल की युति वैवाहिक जीवन में तनावपूर्ण स्थिति पैदा करती है और सप्तमेश बुध अभी नीच के चल रहे हैं।
हम्म।
शुरुआती दस दिन तो आपको ज्यादा सावधान रहना चाहिए, उसके बाद वैवाहिक जीवन में थोड़ी थोड़ी मधुरता आनी शुरू हो जाएगी।
जी। चलिए, काम धंधा, काम कारोबार और नौकरी में है वहाँ सब कैसा रहेगा इनका?
देखिए, नौकरी, व्यवसाय, काम धंधे की बात करें तो ये महीना सूर्य के चलते लाभ देने वाला है।
हम्म।
शुक्र, सूर्य और केतु आपको इस महीने और शनि अच्छा लाभ दे रहे हैं भाई।
हम्म।
तो इस महीने नौकरी व्यवसाय में तो कोई बड़ी दिक्कत नहीं है आपके लिए, परिवर्तन कर सकते हैं और इस समय अगर आप जॉब चेंज करना चाहते हैं तो ये महीना आपके लिए अच्छा रहेगा।
परिवर्तन कर सकते हैं मयंक जी? हम्म। धन लाभ की कितनी प्रबल संभावना?
इस महीने धन लाभ के योग अच्छे बना रहे हैं। सूर्य, शुक्र और आगामी कुछ दिनों बाद बुध की स्थिति भी उत्तम रहेगी, तो धन लाभ तो पूरे महीने व्यापारियों को खासकर उत्तम रहेगा।
हम्म।
लोग बड़े कभी कभी बड़े फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि आप तो कहते हैं कि धन लाभ हो रहा है, हमारी राशि में तो कोई लाभ नहीं होता।
हम्म। हम्म। क्योंकि वो लोग जॉब कर रहे हैं।
लेकिन समझने वाली बात क्या है कि अब आप प्रैक्टिकली बात समझिए, कोई भी व्यक्ति कोई व्यक्ति कोई काम नहीं कर रहा है या वो स्टूडेंट है, जॉब सर्च कर रहा है या बुजुर्ग व्यक्ति, तो कहाँ से पैसा आएगा भाई?
हम्म। हम्म।
ये ज्योतिष जो है ना कर्म के ऊपर आधारित है और कर्म करेंगे तो भाग्य साथ देगा।
बिल्कुल।
अगर कोई व्यक्ति, जब हम कहते हैं कि धन लाभ के योग है, तो कहीं आप बिजनेस कीजिए, नौकरी कीजिए या कहीं पैसा निवेश करें तभी तो लाभ होगा।
हम्म। हम्म।
अब अचानक से कोई आपको आके पैसे क्यों, ऐसा थोड़ी लाभ होगा।
जी।
तो लोगों को समझनी चाहिए, प्रैक्टिकली बात समझें कि हर वीडियो में हम ये चीज़ नहीं बार बार दोहराते हैं, लेकिन अक्सर लाभ उन्हीं को होता है जो व्यापारी होते हैं और उनको घाटा भी सबसे ज़्यादा उन्हीं को होता है।
जी। हम्म। जी।
मुझे बताइए, नौकरी पेशा वाला व्यक्ति साढ़े साती में कितना उसको लॉस होगा कि उसकी सैलरी कम बढ़ेगी, जॉब छूट सकती है, वो नई नौकरी ढूंढ लेगा।
हम्म। जी।
लेकिन व्यापारियों के साथ क्या होता है साढ़े साती में कि काम धंधा बंद हो जाता है, बिल्कुल डाउन हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट बिजनेस गिर जाएगा।
हम्म।
और वही साढ़े साती जब उतरेगी, ढैया उतरेगी या कोई शुभ दशा आ गई तो लाखों करोड़ों अरबों के लाभ हो जाते हैं।
हम्म।
तो असली फायदा, असली धन लाभ जो है ग्रहों नक्षत्रों का, वो व्यापारियों को ज्यादा फलित होता है बजाय कि नौकरी पेशा लोगों को।
डायरेक्ट पढ़ता हूँ तो सर बिल्कुल। मयंक जी, इसके साथ क्या लगता है आपकी बात धनु राशि वालों को क्या कुछ उपाय करने की जरूरत है?
देखिए, एक उपाय नियमित रूप से तेरह महीने के लिए शुरू हो जाएगा।
हम्म।
बृहस्पतिवार के दिन मंदिर में बेसन का लड्डू का दान करें, नियमित रूप से हल्दी से स्नान करें, हल्दी या केसर का टीका लगाएं रोजाना, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
और हनुमान चालीसा का इस महीने पाठ करें तो ये आपके लिए श्रेष्ठकर रहेगा।
चलिए, तो इसी के साथ मुझे मयंक जी को दोनों को दीजिए इजाजत। नमस्कार।